नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, हरियाणा पुलिस भर्ती से संबंधित एक और नई खबर आई है। दोस्तों, बड़ी खबर है और ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखना, क्योंकि इस चीज़ की आपको भी जानकारी होनी चाहिए। तो एक एक चीज़ को ध्यान से समझना। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और जो साथी इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल सके। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं क्या नई खबर आई है। देखो दोस्तों, खबर ये है, पुरुष सिपाही के पचपन सौ पदों की भर्ती पर सबसे ज़्यादा विवाद क्यों? यहाँ पे ये चीज़ पूछी जा रही है। देखो, सारी चीज़ें डिटेल से बताई गई है, एक एक चीज़ को ध्यान से समझना। हरियाणा पुलिस के पुरुष सिपाही के पचपन सौ पदों पर भर्ती प्रक्रिया चल रही है और यह भर्ती हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग कर रहा है। इस भर्ती पर सबसे ज़्यादा विवाद हो रहा है। गलियारे में भी इसकी खूब चर्चा है और पूछा जा रहा है कि यह विवाद क्यों है। क्या आयोग की कमी रह गई है या आयोग और सरकार मिलकर मिलकर फुल प्रूफ सिस्टम तैयार नहीं कर पा रहे हैं। हालांकि आयोग ने पहले भी पुलिस भर्ती की है, मगर इतना विवाद नहीं हुआ। तो मेन मुद्दे की बात यही है इसमें। देखो, सबसे पहले बताया जा रहा है कि भर्ती शुरू हुई तो पेपर लीक हो गया एक दिन पहले ही, फिर विवाद हुआ उस पर, फिर क्या विधानसभा में इसका मामला उठा, पुलिस ने कार्रवाई का दावा किया, जहाँ पे पेपर प्रिंट होता है वहाँ दिक्कत आई थी, ये सब चीज़ें डिस्कस हुई थी उस टाइम। लेकिन उसके बाद क्या हुआ था, दूसरी बार पेपर हुआ तो क्या हुआ, एक शिफ्ट में चार चार पेपर ले लिए गए, उस पर फिर विवाद हुआ। फिर उसका रिजल्ट आया तो उसमें नॉर्मलाइजेशन फार्मूला यूज़ कर लिया, ऐसा परसेंटाइल मेथड, तो उस पर फिर विवाद हुआ। उसके बाद क्या हुआ, देखो, दौड़ लगाने गए बच्चे पहुंचे तो उसमें उनतालीस पकड़े गए जिन्होंने पेपर ही नहीं दिया था। उसके बाद जो पीएमटी हुई थी शारीरिक मापतौल, तो उसमें एक सौ दो ऐसे पकड़े गए जिन्होंने जो कि लिखित परीक्षा में बैठे ही नहीं थे। देखो, लिखित परीक्षा में बैठे ही नहीं थे और भर्ती प्रक्रिया में अंतिम चरण तक पहुंच गए। अब देखो, गलियारे में पूछा जा रहा है कि इस भर्ती प्रक्रिया में अगर इस तरह तरीके से अपनाए जा रहे हैं तो मेरिट वाले उम्मीदवारों का क्या होगा। ये तो वो उम्मीदवार है जो पकड़ में आ गए, जो पकड़ में नहीं आए और भर्ती हो जाएंगे उनका क्या होगा। लिखित परीक्षा के लिए आयोग इतने इंतजाम करता है, मगर असली उम्मीदवार के स्थान पर दूसरे उम्मीदवार को बैठने से सिस्टम को फेल साबित होता है। तो आयोग के पास ऐसा प्रबंध नहीं है कि सीटर को रोका जा सके। इस बार तो उम्मीदवारों की हाइट पर भी विवाद हो गया था, ये भी आपको पता है। और इसमें एक चीज़ ये बताई गई थी, देखो, कांग्रेस वरिष्ठ नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला प्रेस कॉन्फ्रेंस पर आरोप लगाया था कि पुलिस सिपाही भर्ती प्रक्रिया के लिए लिखित परीक्षा पास करने और फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट पास कराने के अलग अलग रेट तय। अब फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट और लिखित परीक्षा में कुल 141 उम्मीदवार पकड़े गए हैं। तो रणजीत सिंह सुरजेवाला के आरोप सही साबित हो रहे हैं। गलियारे में चर्चा है कि इस तरह की भर्ती प्रक्रिया पहली बार और इतने ज़्यादा विवादों से घिर गई है। विवाद पहले भी होते थे मगर इतने ज़्यादा कभी भी नहीं हुए जितने इस बार हुए हैं। अब गलियारे में पूछा जा रहा है कि क्या आयोग इस भर्ती इस बार सही भर्ती करने में फेल रहा है। सरकार ने नकल रोधी कानून भी बनाया लेकिन उसका कोई खास असर नहीं हुआ। तो दोस्तों ये भर्ती जो पुलिस की भर्ती भर्ती चल रही है उसमें शुरू से लेकर लास्ट तक का जो है विवरण दिया गया है। आपकी इसके बारे में क्या राय है? क्या ये भर्ती सही तरीके से हो रही है या गलत हो रही है? क्या इसको पूरा करना चाहिए या दोबारा से करना चाहिए? कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपने ये वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।